नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं next nine life. Film industry में कई ऐसे सितारे हैं जो इस चकाचौंध भरी दुनिया का हिस्सा हमेशा से नहीं रहे हैं। aamir khan का भी अतीत बहुत मुश्किलों भरा रहा है। उन्होंने अपने बचपन के दिनों को याद करते हुए कई ऐसी बातें बताई हैं जिनसे आप उनके व उनके परिवार के संघर्ष का अंदाजा लगा सकते हैं। एक इंटरव्यू में आमिर ने बताया कि जब वह छोटे थे तब उनका परिवार कर्ज में डूबा हुआ था और इसकी वजह से उन्हें स्कूल के दिनों में कई दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। वह और उनके भाई बहन अक्सर स्कूल की फीस भरने में लेट हो जाते थे। फीस देने में देरी करने पर एक दो वार्निंग देने के बाद स्कूल के प्रिंसिपल असेंबली में आमिर और उनके भाई बहनों का नाम भी लेते थे। बच्चों के लिए ये कितना शर्मिंदगी भरा पल होता था, इस बात को समझा सकता नहीं। साथ में आमिर फिल्म प्रोड्यूसर ताहिर हुसैन के बेटे हैं। उनकी मां जीनत हुसैन है। आमिर चार भाई बहनों फैसल खान, हर फरहद खान, निखत खान और सबसे बड़े हैं। आमिर ने नाइनटीन सेवेंटी थ्री में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट फिल्म यादों की बारात में काम किया था। एक लीड एक्टर के तौर पर उनकी पहली फिल्म उन्नीस सौ अठहत्तर में कयामत से कयामत तक आई थी। आमिर के पिता ने सिर्फ उन्हें अपनी एक फिल्म तुम मेरे हो में डायरेक्ट किया था। साथ ही आपको बता दें कि aamir khan जब उनके परिवार पर कर्ज था और इस वजह से आठ सालों तक उन लोगों ने मुश्किल भरे दिन काटे। उनके स्कूल के दिनों में फीस का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा था जैसे छठी क्लास के लिए छह रुपए, सातवीं क्लास के लिए सात रुपए। फिर भी आमिर ने उनके भाई बहनों की फीस भरने में लेट हो जाते थे। एक दो वार्निंग के बाद जब वे फीस नहीं दे पाते थे तो प्रिंसिपल पूरे स्कूल के सामने असेंबली में उनका नाम ले लेते थे। ये सब बताते हुए आमिर की आंखें छलक गईं। इन दिनों वह अपनी फिल्म लाल सिंह चड्ढा के प्रमोशन में व्यस्त है। ऐसे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।